पूरा ये लाइव वीडियो रहेगा, पूरा वीडियो भले ही 15 से 20 मिनट का हो, बट आप इसको पूरा देखेंगे तो आप मशीन की सारी चीज़ों को एक बार में समझ पाएंगे। तो स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो पे। इससे पहले मैंने अभी वीडियो बनाया कि मेरी मशीनें आई हैं दिल्ली से, क्या करना है अभी उनको जो उनके ऊपर रैपिंग करी हुई है, रैप हटानी है एंड क्या करना है कि लक्की भाई हमारा करेंगे उसका थोड़ा फ्रेम में आता है। अभी लक्की भाई करेंगे उनका चीर हरण, मतलब उनका रैप हटाएंगे और रैप हटाने के बाद उसको करेंगे ऑन। मशीन की आपको कंडीशन दिखाएंगे। अगर आप 8505 मशीन परचेज करना चाह रहे हैं, 8505 ओरिजिनल मशीन अगर आप परचेज करना चाह रहे हैं तो मशीन कैसी होती है, मशीन में कौन कौन सा पेपर चलता है, मशीन की स्पीड कितनी होती है, मशीन का परफॉर्मेंस कैसा है, मशीन का print quality कैसा है एंड मशीन की बिल्ड कैसी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको अभी दिखाऊंगा इस वीडियो में कंफर्म। और मशीन को ऑन करके दिखाऊंगा, मशीन को चला के दिखाऊंगा। मशीन में जो बाहर का जो पैनल लगता है वो जब मशीन आती तो लगा नहीं होता। जैसे कि आप एक मशीन में देखिए, सामने मशीन रखी है, दोनों मशीनों में किसी मशीन में वो नहीं लगा है। तो ये कैसे लगेगा ये लगा के दिखाऊंगा और मशीन चला के दिखाऊंगा।
On camera.
मतलब सारा हमारा जो प्रोसेस होगा, हमारा रिकॉर्डिंग होगा, पूरा फुल रिकॉर्ड होगा, पूरा वीडियो बनेगा और वो पूरा वीडियो आप देख सकते हैं हमारा यूट्यूब चैनल पे। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली सीजन में हम सिर्फ एडवांस की वाइट मशीनों पे 8505 6575 पे ही काम करेंगे और भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से।
Subscribe.
अभी इस मशीन को हम अभी ऑन आपके सामने पूरा ओपन करते हैं, खोलते हैं, पूरा पूरा खोलेंगे मशीन को, ऑन करेंगे, ऑन करके कॉपी निकालेंगे और कुछ सेटिंग्स भी जो भी नॉर्मल होती है वो दिखाएंगे। पेपर साइज कितना चल सकता है वो भी बताएंगे, कितनी चली हुई है ये भी दिखाएंगे, मशीन की कंडीशन दिखाते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं लेते और चलाते हैं, करते हैं शुरुआत अपने 8505 के पहली मशीन जो कि मेरे ऑफिस में ओपन हो रही है। इससे पहले दो मशीनें मैंने लगाई हैं, सेल करी हैं, लेकिन वो सीधे कस्टमर के काउंटर पर लगाई थी और कस्टमर ऐसा था जहाँ पे वीडियो नहीं शूट कर सकते थे, तो वहाँ इसलिए सिर्फ एक फोटो मैंने डाला था। आज वीडियो दिखाऊंगा आपको, ठीक है। चलो शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। मशीन को साफ करना, मशीन को ओपन करते हैं और अभी आपको दिखाते हैं कि मशीन में क्या क्या है और कैसी मशीन है। चलो खोलते हैं, शुरू करते हैं जल्दी से। ये लगा खीरा, ये लगा खीरा। तो भैया ये हमारी मशीन कैनन की, एक minute, 8505 original machine, image runner advance 8505। अब ये देखिए मशीन की कंडीशन, देखो मशीन पर प्रिंट रखा हुआ है, जो कि मैं मशीन बाहर से परचेज करके लाया हूँ दिल्ली से। 6,97,163 कॉपी चली हुई है टोटल वन, ठीक है। इसका जो काउंटर है 6,63,000 चला हुआ है। और इसके जो साइड से कंडीशन है, इसके जो साइड से कंडीशन है वो देख लीजिए आप। ये देखिए गियर वगैरह बिल्कुल वाइट, प्योर वाइट और बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में है। और इसके आप देख पा रहे होंगे ना, बिल्कुल चमकती हुई वाइट वाइट, बिल्कुल ये दूध जैसी, कोई डस्ट नहीं। अभी तक इवन कंपनी की जो ग्रीस होती है ना वो भी लगी हुई है।
फर्स्ट जो होता है,
जो ग्रीस व्रीस लगी होती है ना कंपनी की, वो सब लगा हुआ है कि मशीन में कोई चूचा पूंपा की आवाज़ ना आए, ठीक है। तो ये मैंने आपको साइड से दिखाया। अभी लक्की भाई फ्रंट से दिखाते हैं, फ्रंट से दिखाते हैं मशीन को, क्योंकि हमारे सबसे ऊपर से हॉपर खोल कर दिखाते हैं कि हॉपर वाला जो सिस्टम है वो कैसा है। तो इसको खोलते हैं। अभी देखिए बिल्कुल कैसा दिख रहा है आपको, बिल्कुल साफ सुथरा। और बाकी बाहर से आई है तो अभी थोड़ा सा साफ सफाई हमको करनी पड़ेगी इस पर, क्योंकि हमको इसको अच्छा बना के अपने क्लाइंट को देना है। और मैं लेके आया हूँ ये होलसेल प्राइस में दिल्ली से। तो चलो खोला, फिक्सिंग दिखाते हैं। ये भैया खुल गया हमारा बैक फ्रंट कवर, जो मशीन की जान है मेन, ये इसका है फ्रंट कवर। और इसको मैंने खोला, ये देखिए चमकती हुई मशीन आपको नज़र आ रही है, बिल्कुल वाइट, कहीं से कोई दाग धब्बा नहीं, कोई गंदगी नहीं। और बेल्ट भी इसमें ओरिजिनल लगी हुई है।
जो पेपर चलते हैं LTR वाले, उसके निशान भी हैं, जो बाहर के पेपर चलते हैं।
हाँ, जो वो लेटर पे चलते हैं ना बाहर वाले पेपर, लेटर बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, हम लोग A4 use करते हैं, वो लोग लेटर यूज़ करते हैं। अभी देखिए लेटर पेपर चला हुआ है, मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ। नहीं,
चला के दिखा के
ये देखिए लेटर पे रखें, ये पूरी मशीन लेटर पे साइज पे चली है।
लेटर पेज पे चलिए।
ये लेटर पेपर रखा हुआ मैंने आपको दिखाया, और इसकी पहचान ही यही है। और इसे किसी तरीके से आप नहीं वो देख सकते, नहीं समझ सकते। अब इसका साइड का मैंने खोला। दूसरी चीज़ होती ना इसका हीटर रोलर, किसका देख पा रहे होंगे, बिल्कुल हीटर रोलर इसका ओरिजिनल लगा हुआ है। पहला कॉपी चली हुई मशीन में क्या काउंट होगा, इसका येलो कवर बताता है, येलो कवर इसका सब सारी चीज़ें कहता है। और इसका हमारा डुप्लेक्स यूनिट सिस्टम, डुप्लेक्स वाला नीचे है, ये इसका डुप्लेक्स होता है। और कॉपी यहीं से डुप्लेक्स में होके हो जाते हैं। भाई पेचकस ला जरा डमी वाला सेक्शन खोल के दिखाएं। तो दोस्तों अगर आप चाह रहे हैं कि आप भी मशीन लें कैनन की, एडवांस में डील करें कैनन की बड़ी मशीनों में, तो आप ज़रूर इस मशीन को ट्राई कर सकते हैं। ये आज तक की सबसे लेटेस्ट मशीन है, सबसे ज़बरदस्त मशीन है और सबसे अच्छी मशीन है जो कि मैंने सेल करी है, मैंने देखी है, मैंने बनाई है। ये देखिए, ये इसका सीन है, ये इसका हॉपर है, ये इसकी कोरोना है, ये इसकी प्री कोरोना है। तो मैं आपको निकाल के दिखाऊं इसकी प्री कोरोना। अभी कोरोना वोरोना है तो थोड़ा सा गंदी उंदी होगी, वो तो मेरा काम है साफ करना। यहाँ पे मैं आपको फ्रंट का मैंने काम कोरोना निकाल के दिखाता हूँ। सब कुछ साफ सुथरा चमकता हुआ, कहीं पे कोई भी किसी भी प्रकार का 1% का भी डस्ट नहीं है, गंदगी नहीं है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो
प्रॉपर
अभी हो गया हमारा ये सब। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसका सिस्टम कौन सा, ये ADF वाला। मैं आपको ADF की फोटो दिखाऊँ, ADF की वीडियो दिखाऊँ तो ADF में थोड़ी डस्ट थी दिखी, लेकिन वो डस्ट क्या है, वो चल के आता पेपर के डस्ट वो है। ये इसका ADF का ढक्कन, ADF का कंडीशन जो कि आपने देखा। अब इसको करते हैं, उठाते हैं और इसका टॉप ग्लास दिखाते हैं। तो इसको उठाने के लिए हमको नॉर्मल सीधा इसको खड़ा कर देना रहता है। अभी देखिए ये इसका ADF माशाल्लाह बहुत गजब का। और इसका
थर्माकोल पे है।
जो ये तो गंदगी थर्माकोल की है, जो थर्माकोल थी। अभी आप टॉप ग्लास देखिए, टॉप ग्लास, टॉप नोज देखिए, टॉप ग्लास पे भी सिंगल स्क्रैच नहीं दिख रहा है मुझे, इस टॉप ग्लास पे सिंगल स्क्रैच नजर आ रहा है, ठीक है।
के साथ लेके आते हैं।
और मैं आपको दिखाता हूँ कंडीशन मशीन की। और ये हमारी फर्स्ट RC machine canon की 8505, जो कि लाजवाब ज़बरदस्त ब्रांडेड मशीन। अभी हम इसको ऑन करेंगे और ऑन करके इसका रिव्यू करेंगे कि ऑन करने के बाद इस मशीन का जो साउंड है वो कैसा है, जो रियल में कितनी कॉपी निकली वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। आप मशीन पे देखेंगे। और इसका लगाएंगे पैनल, जो इसका पैनल लगा होता है ना यहाँ पे लगता है। तो चलो लक्की पैनल लगाते हैं। इसकी ट्रे खोलते हैं। सबसे पहले ट्रे में क्या क्या है दिखाइए ज़रा, ट्रे में क्या क्या आया है। अच्छा, इस ट्रे में तो मतलब ये सारे कवर आए हैं इसके पैनल वाले। हाँ ऐसे बोलता है, इसमें भी कवर है पैनल वाले। और नीचे 3 नंबर 4 नंबर इसमें पैनल रखा हुआ है, हटा दीजिए इसको। ये इसका डिस्प्ले पैनल है जो कि अभी हम इसको फिट करते हैं यहाँ पे, आपको फिट करके दिखाते हैं। पूरा ये लाइव वीडियो रहेगा, पूरा वीडियो भले ही 15 से 20 मिनट का हो, बट आप इसको पूरा देखेंगे तो आप मशीन की सारी चीज़ों को एक बार में समझ पाएंगे कि ये इसका जो कुछ प्रिंट वगैरह निकला था 8505 का वो रखा हुआ है। वो जो टोनर होता है ना जो बाहर यूज करते हैं, वो ग्रे स्केल टोनर यूज करते हैं। बाहर रखो, बाहर रखो, बाहर रखो, बाहर रखो, ग्रे स्केल टोनर यूज करते हैं। ये देखिए ये कवर है इसके दोनों और ये इसका डंडा, ठीक है। ये सब कुछ निकालते हैं और स्टार्ट करते हैं फिट करना इसको पैनल को, तभी हम मशीन आपको ऑन करके दिखा पाएंगे। तो बस 1 मिनट का टाइम दीजिए, स्टार्ट करते हैं इसको। तो भैया सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम यहाँ पे पैनल को होल्ड करते लगाते हैं। तो ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, पूरा देखेगा पूरा। ये पैनल को जो यहाँ पे सामने लगता है ना, उसको असेंबल कैसे करते हैं, तो ये हम पूरा दिखाएंगे आपको। ये देखिए ये यहाँ पे स्क्रू लगेंगे इसके, एक स्क्रू यहाँ पे टाइट हो रहा है सामने, बड़े बड़े वाले पेज लगेंगे, बड़े वाले पेज, लंबे पेज। स्क्रू ऊपर लग गया, एक स्क्रू सामने नीचे लगेगा, तीन स्क्रू लगेंगे इसमें, एक यहाँ पे लगेगा, इसमें लग गया और एक इसमें लग गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा टाइट, मेन बेस हमारा टाइट हो गया जिसपे हमको पैनल को रोकना है, ठीक है। परफेक्ट टाइट है, परफेक्ट। तो भैया ये हमारा लग गया, ये हमारा सिस्टम लग गया। अभी क्या होता है, ये एक डंडा होता है ना जो कि इसके अंदर हमको फिट करना होता है, और वो फिट होता है ऐसे। देखिए यहाँ पे पेज लगने के दो हैं, यहाँ पे इसको ऐसे डालेंगे इसके अंदर और ये पेज लग जाएगा। जल्दी जल्दी पेज टाइट कर लेते हैं दोनों में। अभी क्या करना है, ये पेज टाइट हो गया, अभी ये वाला सिस्टम इस पे रखना है, ये वाला इस पे रखना है, रखो। बैठ गया, देखिए बैठ गया, बिल्कुल चिपक के बैठेगा तभी पेच लगेंगे। रुको दिखा दें, करो इधर घुमाओ, इधर हमारी तरफ, हमारी तरफ, हाँ बस ऊपर की तरफ, ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर, बस, और बढ़ाओ उधर, उधर बढ़ाओ, उधर उधर, हाँ बस ये लग गया। अभी पेच टाइट हो जाएगा। होता क्या है ना कि ये यहीं तक आना चाहिए, कायदे अनुसार ये यहीं तक आना चाहिए। अगर इसके बाद ये ज़्यादा आगे आएगा ना, यहाँ आएगा तो हमारा आईडीएफ खड़ा नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए इसको यहीं पे टाइट करना होता है कि इससे ज़्यादा ये आगे ना आए। पैनल टाइट करो इसमें, ये पैनल और लगाते कैसे हैं इस पर, ये देखिए इसमें खांचे बने होते हैं ना, इस खांचों में पेच फंसाएंगे। ये देखें ये खांचे बने होते हैं यहाँ पे दोनों, उस खांचों में जाके पेच फंसाएंगे। अभी पेच लगाते हैं, ओके पकड़े जाओ, जल्दी से लग जाएगा इसमें, सीधा करके आराम से पकड़ लो, नीचे लगाओ, नीचे लगाओ। अभी हमको क्या करना है, यहाँ पे सिर्फ कवर लगाना है, इस वाले पैनल में कवर लगाना है, इसमें कवर लगाना है। तो ये कवर लगा देंगे बाद में, रखे हमारे पास अब सारे कवर रखे हैं, सब लगा देंगे। नीचे लगे चार पेज लगेंगे, चार पेज, चार पेज भी लग गए। अभी लगाना है कनेक्शन। तो कनेक्शन का सीन क्या होता है, कनेक्शन का सीन ये होता है कि इसमें ये होता है, ये लॉक होता है, ठीक है। ये ऊपर तो घूम के आते हैं। सबसे पहले लगता है ये हमारा मेन वाला कनेक्शन लग गया, पैनल का साइड वाला डंडा लग गया।
और अब मशीन लगती है ऐसे। अब ये हमको इसको घुमा, हम इसको ऐसे घुमा सकते हैं। आपको बता दें कि कभी भी इस मशीन में 8505 में 6575 में कभी भी 3 किलोवाट 2 किलोवाट का स्टेबलाइजर नहीं लगाना है, हमेशा 5 किलोवाट का स्टेबलाइजर लगाना है। इससे क्या होगा कि 5 किलोवाट का स्टेबलाइजर जब आप लगाएंगे ना तो मशीन में जो हमारी फेरी में प्रॉब्लम होती है, जो हमारी हार्ड डिस्क में प्रॉब्लम होती है, वो प्रॉब्लम ना होने के चांसेस घट के हो जाएंगे, 10% बचेंगे, 99% आपकी मशीन, 90% आपकी मशीन सिक्योर हो जाएगी। सिर्फ आपको स्टेबलाइजर लगाना है 5 किलोवाट का, ठीक है, इससे कम में काम नहीं चलेगा कभी भी। तो 5 किलोवाट का स्टेबलाइजर लगाना है। लक्की भाई अपनी पूरी ऑन हो गई मशीन।
SBI का इनका लोन चेक मैं पर्सनल लोन।
मैं आपको मशीन का रीडिंग दिखाऊं। सबसे पहले तो रीडिंग 1 2 3
एक फोन इन्होंने खरीदा था।
6,97,175 कॉपी निकली हुई दिखा रही है मशीन। और चलो एक दूसरा चीज़ चेक करते हैं।
वो EMI देने के बाद कोई EMI नहीं देने का। सिविल स्कोर हम देंगे नहीं, हम सेटलमेंट करेंगे।
6,97,175 यहाँ पे भी वही शो कर रहा है, तो मतलब रीडिंग के साथ छेड़छाड़ नहीं करी गई है। ठीक, भैया मैं आपको दिखाऊं, ये हमारी कैसेट नंबर 4 है और इसमें 13-19 साइज है पेपर निकालने का पूरा, और इसे 13-19 निकलता है, 12-18 निकलता है।
बाकी।
इस मशीन का जो साइज है, एक्चुअल साइज है 13-19 का ही है। 13-19 साइज में आप इसमें प्रिंट कर सकते हैं। इसमें भी लगा दिया और इसमें भी लगा दिया, दोनों ट्रे में A4 लगा दिया है, इसको बंद कर दिया है।
हाँ चल।
अब यहाँ से हम इसको करते हैं A4R। तो A4R LTR को A4R कैसे करेंगे, उसके लिए सबसे पहले स्टार टू एट स्टार करेंगे, कॉपियर में जाएंगे, ऑप्शन में जाएंगे, CST में जाएंगे और यहाँ की जो P size 1 की वैल्यू 0 कर देंगे, इसकी वैल्यू भी 0 कर देंगे, दोनों की वैल्यू 0 कर देंगे, तो वहाँ पे बन जाएगा A4R। खोल के दिखाओ जरा, और बन गया जो कि अभी LTR तो कर रहा था। ठीक है, तो सबसे पहले हम निकालते हैं इससे प्रिंट निकालेंगे कॉन्फ़िगरेशन पेज। अब ये मांग रहा है कि भैया पेपर कौन सा हमको दोगे, तो हमने पेपर देना है इनको A4। दो प्रिंट हमारा निकला है। तो अभी ये टोनर इसमें ओरिजिनल पड़ा है तो इसलिए क्वालिटी आ रही है। अभी मैं टोनर इसमें डालूंगा, दूसरा नया इंस्टॉल करूंगा तो क्वालिटी आएगी बिल्कुल लल्ला। ठीक है, ये रिज्यूम लगा रहे हैं और आपको चला के दिखा रहे हैं इससे कुछ कॉपी कमांड की क्या स्पीड में चलती है, कैसे क्या निकलती है। लाओ जरा पन्ने लाओ, A4 पन्ने लाओ, प्लेन पन्ने लाओ, प्लेन पन्ने चला के देखना है कि मशीन से हमारा कॉपी कैसे निकलता है। अरे कोई पन्ने उठा लो, प्लेन चाहिए, प्लेन चाहिए, प्लेन पेपर।
ये हमने इतने पन्ने ले लिए रैंडमली, गिनती करेंगे बाद में, हमारी मशीन गिनती करेगी कितने हैं। और हम इसको, और इसकी सबसे अच्छी बात एक होती है ना कि जैसे हम इसमें पेपर लगाते हैं ना, स्मार्टनेस का तरीका, वैसे ये आ गया ऊपर ऊपर, अपने आप ऊपर आ गया। अभी पेपर सेलेक्ट करते हैं एक नंबर, और हम इसको चलाएंगे पहले तो सिंगल साइड, फिर चलाएंगे आगे पीछे। ये हमने जो इतने पन्ने लगाए हमने इसकी एक ही कॉपी निकालने वाली, इसकी एक कॉपी निकालते हैं उससे टेस्ट हो जाएगा। तो चलो स्कैन करते हैं। अब देखिए ये इसकी स्कैनिंग की स्पीड है और ये इसकी प्रिंटिंग की स्पीड है। क्या स्पीड से प्रिंट कर रहा है, गजब प्रिंटिंग है, मतलब स्पीड तो आप समझ ही सकते हैं। अभी 40 कॉपी स्कैन हुई है और ये विद इन हमको लग रहा है कितना टाइम लगा इसको स्कैन होने में, निकलने में प्रिंट को। अभी ये हमको ये सही सेम ही पन्ने सही करो, इसको सही करो। हाँ, पहले इसका एक प्रिंट निकालते हैं, उसके बाद प्रिंट की फोटो कॉपी करते हैं। अभी इसका एक हम न्यूज़ पेपर से प्रिंट निकालेंगे और उस प्रिंट से हम फोटो कॉपी करेंगे आगे पीछे।
Can you help me?
पीछे स्कैन करते हैं इसको, मतलब
I need more energy.
Original scanning area method बोल रहा है क्या कुछ, क्लोज कर देते हैं। यहाँ से इसको आगे पीछे कमांड देते हैं और आगे पीछे कमांड मैंने दो पेपर लगाए हैं, ये दो पन्नों का आगे पीछे निकलेगा।
I need more energy. There's always
एक बार में स्कैन कर लिया। इस मशीन की यही खूबी है कि एक बार में स्कैन कर लेते हैं आगे पीछे मैटर को, और ये आगे पीछे प्रिंट कर रही है।
I need more energy.
ये देखिए एक साइड सिंगल है, एक साइड प्रिंट है, तो दोनों साइड का निकाल रही है। और ये हमने कमांड दे रखा है, इसमें मैंने कमांड दे रखा है ना 30 कॉपी का, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम भी अप्रॉक्स टाइम दिखा रही होगी, अप्रॉक्स 1 मिनट, मतलब दो पन्ने 4 कॉपी का 30 120 कॉपी निकलेगी, अप्रॉक्स 1 मिनट में दिखा रही है। ये देखिए आगे पीछे की स्पीड है, सिंगल साइड की नहीं, आगे पीछे की स्पीड है मशीन की,
Always a choice.
क्या बोल रहे हैं?
आगे पीछे चल रही है। आगे पीछे की प्रिंटिंग की स्पीड देखिए आप।
I need more energy.
8505 machine है ये, और ये रेडी हो चुके हैं जाने के लिए, हमारी गाड़ी आ चुकी है और हम इसको लेके चल रहे हैं इंस्टॉल करने। कहाँ लेके चल रहे हैं अभी आपको दिखाते हैं, और साथ में बने रहिएगा भाई।